इसको आप अब इस तरह फ्रीज करके रख सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं Nida and welcome to my channel only foody. आज आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार किस्म की रेसिपी बीफ के chapli kabab, बहुत माइल्ड से, जिसमें बहुत ज़्यादा मसाला भी नहीं जाएगा, जिसको बच्चे भी आराम से खा सकेंगे और वो लोग जो कम मिर्चें खाते हैं उनके लिए भी ये बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। तो आप खुद भी इस्तेमाल करें और घर आने वाले मेहमानों को भी इससे महसूस कराइएगा। तो चलें चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो chapli kabab के लिए मैंने लिया है beef mince, one K G beef mince आपने ले लेना है और उसको अच्छे से आपने छन्नी में डाल के रख देना ताकि जितना भी उसके अंदर पानी है एक्स्ट्रा वो सब ड्रेन हो जाए इसमें से। वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे नमक का। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वन एंड हाफ टी स्पून इसमें जाएगा ब्लैक पेपर, काली मिर्च का पाउडर हम इसमें शामिल कर देंगे। One and half teaspoon अजवाइन पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, टू टीस्पून इसमें जाएगा सूखा धनिया पाउडर, क्योंकि सूखा धनिया थोड़ा सा इसमें ज़्यादा ही शामिल करते हैं। अच्छा, एक अदद मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली थी और उसको इस तरह मैंने बारीक बारीक काट लिया है और काटने के बाद अच्छे से इसका जो पानी है ना वो हमने हाथ से निचोड़ लेना है, क्योंकि पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए किसी भी चीज़ के अंदर। चार टेबल स्पून भर के मैंने इसके लिए ले लिया है मकई का आटा। अगर आपके पास मकई का आटा नहीं है तो आप उसकी जगह पे बेसन यूज़ कर सकते हैं। वन टीस्पून के करीब इसमें जाएगा लहसुन अदरक का पेस्ट और एक अदद मीडियम साइज़ की मैंने ली थी हरी मिर्च और उसको इस तरह से मोटा मोटा मैंने कूट लिया है, क्योंकि हम ये माइल्ड बना रहे हैं, बहुत ज़्यादा हमने इसमें मसाले नहीं शामिल किए हैं और ताकि इसको बच्चे और जो कम मसाला खाते हैं वो लोग भी यूज़ कर सकें। अच्छा, एक मैंने दरमियानी साइज़ का टमाटर लिया है, उसको भी आपने अच्छे से जो है हाथ से पानी उसका निकाल लेना और फिर आपने इसके अंदर शामिल करना। तो ये टमाटर जो है अच्छे से मैंने इनको निचोड़ा हुआ है, ये बिल्कुल आपने एंड पे डालने। इसमें शामिल कर देंगे एक अदद अंडा, एज it is हम यूज़ कर लेंगे। इससे बाइंडिंग में बहुत अच्छा सा एक फ्लेवर आता है। तो अब हम chapli kabab में डालने के लिए जो अंडा है उसको तैयार करेंगे। एक अंडा तो हमने उसके अंदर ऐड कर दिया था, अब दूसरा अंडा मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से हमने इसके अंदर शामिल कर। थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे हम जस्ट फॉर फ्राइंग। तो ऑयल जो है वो गर्म हो गया, अब हम इसमें शामिल कर देंगे एक अंडा और इसको हमने जस्ट जैसे स्क्रैम्बल्ड एग हम बनाते हैं उस तरह हमने इसको इस तरीके से बस हल्का सा मिक्स करते रहना है। इसमें नमक वगैरह हम नहीं डालेंगे क्योंकि कीमे में ऑलरेडी हम सब चीज़ें शामिल कर चुके हैं। तो नॉन स्टिक पैन में आप बनाएंगे तो बिल्कुल ही आपका लेस ऑयल में जो है ये बन के तैयार हो जाएगा। बिल्कुल आपको ना होने के बराबर इसके अंदर ऑयल शामिल करना है और ये बड़ा इजीली डन हो जाएगा। तो इस तरह आप मुसलसल चम्मच हिलाते रहें और जस्ट टू मिनट्स के लिए आप इसको पकने के लिए रख दें एंड it's completely done, तैयार हो गया। मैं स्टोव ऑफ कर दूंगी और इसको थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे। अच्छा, ये जो अब हमने स्क्रैम्बल्ड एग तैयार किया था ये कूल डाउन हो गया है। अब इसको हम डायरेक्टली जो है कीमे में शामिल कर देंगे।
करने के बाद इसको हम कर लेंगे मिक्स। तो अंडे को हमने अच्छे से कीमे के अंदर मिक्स कर लिया। तो चलें अब तैयार करते हैं इससे कबाब। एक मैंने बना के रख दिया है, अच्छे से मैंने हाथ को ऑयल से ग्रीस कर लिया है और जो भी आपको साइज़ रखना है कबाब का आप वो रख सकते हैं। मैं जस्ट इसको इतना पाम के साइज़ का रखूँगी ताकि इजीली अगर बच्चों ने भी खाना है तो वेस्ट ना हो और अच्छी सी जो है कबाब बन जाए। अच्छा, जब आपने इसको बनाना शुरू करना ना तो आपने सबसे पहले कीमे को इस तरह से हाथ से अच्छे से दबाना है ताकि ये बाइंड हो जाए अच्छे से, ठीक है। उसके बाद इसके इस तरह से हम इसकी गुलाई सी कर लेंगे, ठीक है। और गुलाई करने के बाद इसको इस तरह से हमने हाथ से दबा देना है। एजेस को हमने नीट करना है इस तरीके से, और जब एजेस हमारी नीट हो जाएंगी उसके बाद हमने इसको कबाब को बहुत ही हल्के से हाथ से यूँ फ्लैट कर लेना है। जितना हमें पतला चाहिए उतना हमने इसको इस तरीके से हाथ की हेल्प से दबाना है। तो ये देखें, ये बिल्कुल मेरे पाम की साइज़ का जो कबाब है ये बन के तैयार हो गया। अब बाकी कीमे से भी मैं सारे कबाब तैयार कर लूँगी और आपको बताऊँगी कि एक किलो कीमे में हमारे कितने कबाब तैयार हुए हैं। तो ये मैंने सारे कबाब बना के रख दिए हैं। इससे टोटल एक केजी से अठारह जो है chapli kabab बन के तैयार हो गए हैं। It totally depends on size. अगर आप थोड़ा सा बड़ा साइज़ रखेंगे तो कबाब थोड़े से कम बनेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपने इनको बना के रख देना है, या इस तरीके से आप ट्रे में रख लें या फिर किसी भी कंटेनर में आप सेव कर लें। जैसे मेरे पास ये कंटेनर है तो मैं इसके अंदर जो है लेयर्स लगा के इसको रख दूंगी। मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से आपने इसको सेव करना है और फिर जब दिल करे आप इसको निकाल के आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आप किसी भी कंटेनर में, प्लास्टिक के कंटेनर में इसको रख सकते हैं कबाबों को। इसको आप अब इस तरह फ्रीज़ करके रख सकते हैं। जो लोग कम मिर्चें खाते हैं उनके लिए तो ये हैं ही बेहतरीन। तो चलें, उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। इसको अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करिएगा और हमारे चैनल Only Foody को Subscribe करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।